In this video I will show you how to improve gaming performance in Windows 10। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। सर्च में आएंगे, गेम मोड टाइप करेंगे और यहाँ पर गेम मोड सेटिंग पर क्लिक करेंगे। तो जैसे इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो ये बॉक्स हमारे पास ओपन हो जाएगा। इसको इनेबल कर लेंगे। इनेबल करने के बाद आपने सिंपल आना है, स्टार्ट के बटन पर राइट क्लिक करना है और रन कमांड में आना है। यहाँ पर अब हम टाइप करेंगे D X D I A G और ओके के बटन पर क्लिक कर देंगे। D X D I A G direct X twelve को इल्यूमिनेट करेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व है, तो इसको आपने एग्जिट करना है। अगर नहीं है तो आपने इसको अपडेट कर लेना है Windows अपडेट से। तो यहाँ पर सर्च में आने के बाद Windows टाइप करेंगे और Windows अपडेट सेटिंग पर क्लिक करेंगे तो इसका बॉक्स जो है हमारे पास ओपन हो जाएगा। जैसे इसका जो बॉक्स है हमारे पास ओपन होगा, हमने क्या करना है, सिंपल सा काम करना है, रिज्यूम अपडेट्स के ऊपर क्लिक करना है। रिज्यूम अपडेट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपने जब भी गेमिंग करनी है तो pause update for seven days इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपके जो आपकी जो गेमिंग performance है वो काफ़ी बेहतर हो जाएगी। और एडवांस सेटिंग में आएंगे तो यहाँ पर दोनों ऑप्शन पर डिसेबल करना है हमने, यानी कि डाउनलोड और रीस्टार्ट के बटन पर डिसेबल करना है। तो इसके बाद हमने क्या करना है, my computer पर आना है, राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में आना है। तो राइट साइड पर डिवाइस मैनेजर है, इसके ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे ही इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो हमने यहाँ पर क्या करना है, डिस्प्ले ड्राइवर के या अडाप्टर के ऊपर राइट क्लिक करना है और इसको अपडेट कर लेना है। तो जितने भी ड्राइवर हैं आपने इसी तरह मोर के बटन पर क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है और अपडेट करना है। तो तमाम जितने भी ड्राइवर्स हैं इनके ऊपर आपने क्लिक करके राइट क्लिक करना है और ड्राइवर को अपडेट करना है। तो इससे आपकी जो गेमिंग performance है वो काफ़ी बेहतर हो जाएगी। तो इसके बाद हमने क्या करना है, डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करना है, डिस्प्ले सेटिंग में आना है। तो बॉटम में अगर हम देखें तो हमारे पास एडवांस डिस्प्ले सेटिंग है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे हमारे पास दो ग्राफिक कार्ड्स हैं, तो इनमें से आप किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हैं जो आप यूज़ करना चाहते हैं। तो कीबोर्ड से विंडो प्लस ए प्रेस करेंगे, नोटिफिकेशन के बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर नोटिफिकेशन को डिसेबल करेंगे। तो गेट टिप्स के ऊपर हम अनटिक करेंगे और हमारे जो नेट की या इंटरनेट की स्पीड है और गेमिंग स्पीड है वो काफ़ी बेहतर हो जाएगी। फिर हम रन कमांड में आएंगे। रन कमांड में आने के बाद यहाँ पर टाइप करेंगे N C P A dot C P L. तो ये टाइप करने के बाद ओके के बटन पर हम क्लिक करेंगे तो इसका बॉक्स हमारे पास ओपन हो जाएगा। यहाँ पर इथरनेट और वाईफाई, अगर आप इथरनेट यूज़ करते हैं इसके ऊपर प्रॉपर्टीज़ पर आएँ, अगर आप वाईफाई यूज़ कर रहे हैं तो उसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे तो हमारे पास प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक करने से ये डायलॉग बॉक्स हमारे पास ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर हम फाइंड आउट करेंगे I P V four. तो इसके ऊपर क्लिक करने के बाद हमने सेकंड ऑप्शन जो है यूज़, इसके ऊपर हमने क्लिक करना है और यहाँ पर हमने Cloudflare faster D N S type करना है one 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 double zero वन। तो ये टाइप करने के बाद आपने सिंपल क्या करना है, ओके करना है। ओके के बाद फिर आपने क्लोज़ के बटन पर क्लिक करना है। तो ये सेटिंग हम कर चुके हैं, तो इससे हमारे इंटरनेट की स्पीड काफ़ी फास्ट हो जाएगी और आपकी गेमिंग परफॉर्मेंस बेहतर हो जाएगी। फिर रन कमांड में आएंगे, यहाँ पर टाइप करेंगे sys D M dot C P L और ओके के बटन पर क्लिक करेंगे। तो बेसिकली विजुअल इफ़ेक्ट्स जो हैं इसको हम डिसेबल कर देंगे। एडवांस में आएंगे और यहाँ पर हम देख सकते हैं हमारे पास जो सेटिंग है थर्ड नंबर पर advance for best performance, apply okay करेंगे। तो ये डायलॉग बॉक्स क्लोज़ करेंगे और इसके बाद हमने अपने पीसी को रीस्टार्ट ज़रूर करना है ताकि तमाम अपडेट हो जाएं।